नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Janmanch News और मैं हूं देवेंद्र कुमार। इन दिनों सोशल मीडिया पर एक तस्वीर जमकर वायरल हो रही है और तस्वीर आप स्क्रीन पर साफ-साफ देख रहे हैं। यह तस्वीर है Ankita और शाहरुख का। Ankita Dumka की वो बेटी जिसे शाहरुख के द्वारा जिंदा जला दिया गया और Ankita की मौत हो गई। देश की जनता चाह रही है कि शाहरुख को कड़ी से कड़ी सजा हो, ऐसी सजा हो कि कोई भी आशिक ऐसा जरूरत ना करे। अगर लड़की नो यानी नहीं कहे तो उसका मतलब नहीं होता है। बड़ी बड़ी मीडिया में खबर चल रही है कि शाहरुख शाहरुख Ankita को प्रपोज करने के लिए गया और Ankita ने मना कर दिया और उसके बाद गुस्से में शाहरुख ने Ankita को जला दिया। यह सच है, जलाया गया, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो सच नहीं है। ये जो तस्वीर देख रहे हैं आप, सबसे पहले आप तस्वीर को देखिए। इस तस्वीर को अगर ध्यान से देखा जाए तो शाहरुख Ankita कार में बैठा हुआ है। ये भी तस्वीर देखिए, ये शाहरुख है, ये Ankita है। इस तस्वीर को आप देखिए, ये भी शाहरुख है, ये भी Ankita है। अगर मौजूदा तस्वीर को देखा जाए तो शाहरुख काफी यंग लग रहे हैं, लेकिन इस तस्वीर में देखा जाए तो इसमें कुछ बचपना टाइप का कुछ चीजें झलक रही है। और Ankita को भी देख सकते हैं, दोनों अनमिच्योर टाइप के दिख रहे हैं। ये किसी पिकनिक स्पॉट का है जहां पर ये दोनों तस्वीरें साथ में लिया गया। लेकिन एक चीज मैं आपको आकर्षण करना चाहूंगा कि ये देखिए उंगली, ये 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 देखिए आप, ये ये क्या है? ये कोई लड़का है जिसने यह तस्वीर लिया है, लेकिन सोशल मीडिया पर दावे किए जा रहे हैं कि यह तस्वीर सच नहीं है। कैसे सच नहीं है? ये दोनों साफ-साफ एक साथ है। इस तस्वीर को छोड़िए आप, इस तस्वीर को फोकस कीजिए। ये दोनों शाहरुख Ankita किसी बेडरूम में देखे जा रहे हैं। तस्वीर में साफ-साफ दिख सकता है कि शाहरुख सेल्फी ले रहा है Ankita का और Ankita कंबल से ढकी हुई है। अब आप कल्पना भी कर सकते हैं अंदर में क्या एक्टिविटी हो रही होगी, ये उन सब चीजों पे मैं नहीं जाऊंगा। जो तस्वीर की सच्चाई है मैं वो दर्शा रहा हूं। फिर उसके बाद मैं बताऊंगा कि इस देश में हिंदू और मुस्लिम के मुस्लिम को लेकर किस तरह से राजनीति की जा रही है, मीडिया टीआरपी की खेल कर रही है और यूट्यूबर पत्रकार व्यूज का खेल कर रहा है। इस तस्वीर को देखिए आप, कहीं से नहीं लग रहा है कि यह फोटो एडिटेड है। एक फोटो एडिटेड हो सकता है, दो हो सकता है, इतनी सारी तस्वीरें ये क्या दर्शा रही है? यह दर्शा रही है कि अंकिता और शाहरुख के बीच पुराने रिश्ते हैं, कई सालों से दोनों के बीच प्रेम चल रहा था। यह पूरा प्रेम प्रसंग का मामला है। यह प्रेम में कुछ ऐसा खेल हुआ जिसमें शाहरुख नाराज हो गया और अंकिता को जला दिया गया। अंकिता को जलाना या कतई बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। शाहरुख को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। लेकिन सवाल मेरा यह है, राजनीति क्यों हो रहा है? झारखंड में राजनीति क्यों हो रहा है? Dumka को लेकर राजनीति क्यों हो रहा है? भाजपा कौन सी दाव चल रही है? हिंदू विरोधी जितने नेता है, कौन सा दाव चल रहा है? आखिर क्या कहना चाह रहा है? शाहरुख मुस्लिम है, अंकिता हिंदू है, इसको लेकर शाहरुख अपराधी है, ये लेकर मुद्दा होनी चाहिए, ना कि शाहरुख मुस्लिम है और अंकिता हिंदू है तो लव जिहाद है। ये लव जिहाद कहीं सा नहीं है। जो कुछ लोग हिंदुत्ववादी का चोला पहनकर जो ये अफवाह फैला रहे हैं, ये लव जिहाद है, यह कुछ नहीं है। ये दोनों स्कूल के टाइम से प्यार करते आ रहे होंगे, तस्वीर से जैसा प्रतीत होता है। ये ये रिश्ता बहुत पुराना रिश्ता है। प्यार में अनुमन लोग इतने घनिष्ठ हो जाते हैं कि एक दूसरे को भुला पाना मुश्किल होता है और एक दूसरे को देख पाना भी मुश्किल होता है जब रिश्ते बिगड़ जाते हैं तो। कहीं ना कहीं शाहरुख और अंकिता का रिश्ता बिगड़ा होगा, लेकिन जो जो दावा किया जा रहा है कि अंकिता शाहरुख से कभी मिली नहीं थी, यह कहां तक सच है? आप तस्वीर में देख के अनुमान लगा लीजिए क्या आपको लग रहा है। इस तस्वीर को देख के क्या लग रहा है आपको? इस तस्वीर में साफ साफ देख सकते हैं शाहरुख जो है गिटार लिए हुए है, अंकिता के हाथ में मोबाइल है और एक लड़का फोटो खींच रहा है। लेकिन ये हिंदू है, शाहरुख मुस्लिम है, लगे लोग चाटुकारिता करने। पत्रकारिता हो कहां रही है? पत्रकारिता ये होती कि शाहरुख को सजा मिलनी चाहिए। पत्रकारिता ये नहीं होती कि Ankita कितना सही है, बिना जले धुआं नहीं उठता, रोटी एक हाथ से नहीं बन, बनती और ताली एक हाथ से भी नहीं बजती। कहीं ना कहीं दोनों के बीच कुछ गहरा संबंध था, इस पर चर्चा होनी चाहिए। आजकल के युवा को क्या हो गया है, हर जगह प्रेम की घटना सामने आ रही है, चाहे बिहार हो, चाहे झारखंड हो, चाहे दिल्ली हो और कोई प्रदेश हो, लेकिन इन सब मुद्दों को छोड़कर लोग पड़ गए हैं शाहरुख मुस्लिम है, मुस्लिम है तो मुस्लिम है तो क्या हो गया, उससे पहले ये एक इंसान है और इस इंसान ने अपराध किया है और इसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। लेकिन इस पे जो राजनीति कह रहा है, राजनीति किया जा रहा है, ये कतई बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। कुछ ऐसे तथाकथित पत्रकार हैं जो Dumka में डेरा डालकर बैठ गए हैं, ऐसा लग रहा है कि वो Ankita को इंसाफ दिला ही देंगे, लेकिन उनसे ये पूछना चाहते हैं, इस तस्वीर को थोड़ा जिक्र कीजिए, इस तस्वीर की सच्चाई क्या है वो भी बताइए। क्या Ankita कभी इससे नहीं मिली? Ankita ने बयान दी मैं मिला ही नहीं, तो ये तस्वीर कहां से आ गई? ये तस्वीर, इस तरह का तस्वीर कहां से आ गई? हत्या कतई बर्दाश्त नहीं हो सकता है। शाहरुख ने अपराध किया, लेकिन जिस तरह से मीडिया ट्रायल कर रही है इस मुद्दे को लेकर, यह कतई ठीक नहीं है। मुद्दा यह होनी चाहिए, शाहरुख को सजा मिलनी चाहिए। आज के तारीख में इस खबर को मीडिया दिखाना बंद कर दिया है। पता है क्यों? क्योंकि जब से ये फोटो वायरल हुआ है ना, या क्लियर हो गया, प्रेम प्रसंग में पागल आशिक ने लड़की को जिंदा जलाया। इसी को लेकर सूबे के जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन का बयान आया, इस तरह घटनाएं होती रहती है। लगे बीजेपी वाले, हिंदुत्व वाले, भगवाधारी विरोध करने, क्योंकि झारखंड में सरकार है आदिवासियों का, भाजपा को पचन नहीं हो रहा है, पच नहीं पा रहा है बात को। जो हिंदूवादी पत्रकार है उसको भी यह बात पच नहीं रहा है। कई मुस्लिम एक हिंदू की हत्या कर सकता है, वो मुस्लिम नहीं एक अपराधी है। अपराधी बोलिए आप, अपराधी ने हत्या किया, और इसके पीछे कहानी भी बताइए। अपराधी, ये अपराधी ला मानसिकता कैसे आई जो Dumka को छावनी में तब्दील कर दिया है। हम चाहेंगे इस तस्वीर की सच्चाई सामने लाए, इस तस्वीर की सच्चाई सामने लाए। ये क्या दर्शा रहा है? ये शाहरुख जो जिस तरह से ये पड़ा हुआ है बेड पर, ये तस्वीर क्या कहता है?
ये हो रहा है, असली जड़ ये है, प्यार का जड़। कहीं ना कहीं शाहरुख को बेवफाई मिली होगी, कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीजें इसके साथ हुई होगी Ankita के साथ जो दोनों का रिश्ता टूट गया। कहीं ना कहीं ऐसी कोई बात होगी जिसे लेकर दोनों नाराज चल रहा था। लेकिन शाहरुख ने जो हरकत की ये बर्दाश्त नहीं हो सकता। लेकिन जिस तरह से झूठी खबरें दिखाई जा रही है ये भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। मीडिया में दिखाया जा रहा है कि Ankita Shahrukh को जानती ही नहीं है, तो ये फिर ये क्या है? अगर जानती नहीं है तो फिर ये तस्वीर कहां से सामने आ गई? कहीं ना कहीं यह तस्वीर ली ही गई है, यह जांच का विषय है। लेकिन देखने वाले अंधे नहीं हैं कि इस तस्वीर की सच्चाई क्या है। साफ साफ लोग दिख रहे हैं। जो लोग हिंदू मानसिकता के पत्रकार हैं, सबसे पहले ये चोला मत पहने। पत्रकारिता का धर्म होती है निष्पक्ष दिखाना, धर्म की बात और जात की बात नहीं करना, जो सच है उसको सामने लाना, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम, जिसने गलत किया है उसका विरोध करना। आप स्टैंड ले लेते हो, स्टैंड किस बात के? आप पत्रकारिता कर रहे हो, राजनीति कर रहे हो? राजनीति करना तो चले जाओ अखाड़े में, जाओ प्रोटेस्ट करो, विरोध करो। क्यों चोला पहन लिया पत्रकारों का? ये साबित करने के लिए, देश का सौहार्द बिगाड़ने के लिए, हिंदू मुस्लिम करने के लिए? बड़ी बड़ी मीडिया तो कर ही रही है हिंदू मुस्लिम, अब लगे यूट्यूबर पत्रकार तथाकथित पत्रकार लगे हैं बदनाम करने के लिए। ये Janmanch News कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। Janmanch News जन जन की आवाज, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम, चाहे सिख हो ईसाई, हम हर लोगों की बात करेंगे, तटस्थता से बात करेंगे, चापलूसी नहीं करेंगे। जो हिंदू भाई हमें देख रहे हैं, अगर मैं गलत कह रहा हूं तो आप मेरा विरोध कर सकते हैं, मैं स्वागत करता हूं। लेकिन Janmanch News सदैव खड़ा रहा है सच के साथ। मैंने कभी भी भगवाधारी का चोला नहीं पहना। मैं हिंदू हूं, कर्म से भी हूं, जन्म से भी हूं, हर चीज से मैं हिंदू हूं, लेकिन सबसे पहले मैं हिंदुस्तानी हूं, इस देश से पैदा लिया हूं। मैं देश की बात करूंगा जिससे देश की सौहार्द की भावना बनी रहे, ना कि एक दूसरे के प्रति नफरत की भावना हो। लगे यूट्यूबर पत्रकार सौहार्द बिगाड़ने के लिए, यही सब लोग हिंदू मुस्लिम करता है।
शाहरुख ने गलत किया है, एक युवक है, युवा है, इसकी फांसी हो, मैं अपील करता हूं, मैं गुहार लगाता हूं Ankita को न्याय मिले। लेकिन यह भी सच बताइए कि Ankita का प्यार था, पुराना प्यार था, यह भी सच सामने आना चाहिए। प्रेम प्रसंग में गया है जान, प्रेम प्रसंग में। अब प्रेम प्रसंग की किस्सा पूरे देश में फैल रही है, तो इस तरह से पूरे प्रेमी को, जोड़ों को कुछ सरकार को एक्शन लेना चाहिए, कुछ कानून बनाना चाहिए, ना कि कि शाहरुख मुस्लिम है तो टूट पड़े हिंदू मुस्लिम करने के लिए। अब कहां हिंदू मुस्लिम कर रहा है कि फोटो वायरल हो गया ना, अब सच सामने आ गया। ये देखिए, ये फोटो है, देखिए ये फोटो है, ये देखिए, ये देखिए, देखिए, ये देखिए क्या रिश्ता है। देखिए ये किसी, देखिए इस कपड़ा को पकड़िए आप, ये किसी लॉज का है, किसी स्टूडेंट के घर पे लड़की गई हुई है, वहां की तस्वीर है। ये कौन सा लीला यहां पे हुआ होगा? दर्शक समझदार हैं, समझ रहे होंगे। ये देखिए लीला, आप इसकी लड़ाई लड़ रहे हैं, लड़िए, गलत हुआ है, लेकिन इसकी भी लड़ाई लड़िए, जो सच है वो बताइए। संवेदना Ankita के साथ मेरा भी है, मैं भी जा सकता हूं ग्राउंड रिपोर्टिंग करने के लिए, मैं भी वहां जाकर गला फाड़ सकता हूं, लेकिन मेरे, मेरा काम यह नहीं कि मैं जाऊं और दो समुदाय में लड़ाई लगा दूं। हिंदू का गमछा पहन लूं, आ गए हिंदू पत्रकार। काहे का पत्रकार भैया, कोई और काम कर लो। पत्रकारिता तुम लोगों को शोभा नहीं देता है, जो चोला पहन के जो जनता चुतिया बना रहे हो। पत्रकार का काम होता है सटीकता से साथ लाना, किसी का पक्ष नहीं लेना। ना मैं इसका पक्ष ले रहा हूं, ना मैं इसका पक्ष ले रहा हूं, सच का पक्ष ले रहा हूं। एक लड़की की मौत हुई है, एक लड़का ने पेट, पेट्रोल छिड़क के जिंदा जलाया, बस इसको मौत मिले, यही फैसला है, that's all. ये नहीं कि ये मुस्लिम है तो पूरा मुस्लिम समाज ही बेकार है, मुस्लिमों को इस देश से खदेड़ो। मुस्लिम जाएगा कहां? हाँ, मुस्लिम जाएगा कहां? मुस्लिम इसी देश में रहेगा, इस उसी का देश है, सब लोग इसी देश में रहेंगे। जितना लोग चोला पहना हुआ है ना, सबका चोला मैं उतारूंगा और देखता हूं कौन मेरा क्या उखाड़ता है। कुछ ऐसे पत्रकार हैं बिना पत्रकारिता किए हुए, डिग्री लिए हुए चले हैं माइक उठा के, सस्ता माइक उठा के किसी को बदनाम करने के लिए। अरे बड़े बड़े मीडिया को शर्म नहीं आती है, वो तो टीआरपी टीआरपी खेल रही है। अरे आप लोग तो शर्म करो। सोशल मीडिया मतलब सामाजिक पत्रकारिता, कुछ तो समाज के लिए करो। क्यों अफवाह फैला रहे हो, क्यों जहर खोल रहे हो हिंदुत्व के नाम पर? आप लोगों की वजह से कितने लोगों के घर में कुट कुट के लोग जी रहे होंगे, को भी सोच रहे होंगे यार मुस्लिम गलत है, हिंदू गलत है। कुछ तो अच्छा काम करो, कुछ तो संदेश दो। क्यों राजनीति पेल रहे हो इसके नाम पर? हाँ, सच सामने है, Dumka की कहानी आप लोगों तक पहुंच रही है। मैं भी चाह रहा हूं इस लड़की को न्याय मिले, लेकिन इस लड़की के चरित्र का सामने आना भी जरूरी है ताकि इक्वल न्याय हो। किसी की हत्या हुई है तो जो सजा बनता है, इस लतखोर को, इस हरामखोर को, इस हरामी को सजा दो, लेकिन इस तस्वीर को भी बताओ, ये रिश्ता, ये तस्वीर क्या कहलाता है। हिंदू मुस्लिम करना बंद करो। अगर आपकी हमारी बात कड़वी लगी है तो माफ कीजिएगा, क्योंकि हम सटीक बोलते हैं। हम पत्रकार का चोला नहीं पहने हुए हैं, असली पत्रकार हैं, पढ़ाई किए हुए हैं, चोला पहन पत्रकारिता नहीं कर रहे हैं। डिग्री है हमारे पास, है ना, डिग्री है हमारे पास, इसलिए गर्व से बोलते हैं हम। और बाकी से थोड़ा पूछ लीजिएगा जो फर्जी घूम रहे हैं। दर्शकों से अनुरोध है कि इस वीडियो को देश हित में वायरल कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।